हलो फ्रेंड्स नवस्कार और आद आप दोस्तों मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं स्टी निविश टीवी जैसे कि आप जानते हैं कि हम पीएसल इंडिया लिमिटेट की हर एक जानकारी आप तक पहुंचाते हैं तो दोस्तों कल हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें ह और उन से हमने बात की और वो बात करने का मेन कारण यही था कि आप लोगों के हमारे चैनल पर लगातार यह कैमेंट आ रहे थे कि हसर हमारे एकाउंट में डाई हजार का पेमेंट आया ना पांच हजार का पेमेंट आया ऐसी ना जाने कितने कैमेंट हमारे चैनल पर इस वक तो भरमार आ रही थी क्योंकि प्रोसीजर से भी भाग का चालो लेकि निवेश्कों के पास प्रोसीजर चालो हुने के बाद भी पैसा नहीं मिल पा रहा यानि कि उनके अकांट में नहीं आ पा रहा हम बात कर रहे हैं, 50000 और, 7000 और, 10000 तक की, तो दोस्तों इन सब परिसानियों को देखते हुए हमने संपर्क साधा पी ऐसे लेंडिया लिमिटेट के एक फिल्ड ओफिसर यानि ओगेनाईजर रैंक के एक अधिकारी से उस से हमने बात की कमने कासर आपकी कमपनी के जो पीडित निवेशक हैं उन निवेशकों की क्या सु किसी का आया तो दोस्तों इतना सुनते ही वो हमारे उपर इस तरीके से मतलब सच्चाई बताने पर उतार हो गए कि हम उनका मुझ देखते रहे गए और उन्होंने जो सच्चाई बयान की वो कल हम वीडियो में डाल चुके लेकिन मैं फिर भी आपके लिए बता दू क्योंक सबी निवेशकों तक नहीं पहुचा आपाता तो दोस्तों अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी है तो कोई बात नहीं मैं बता देता हूं उसमें हमने वीजेसर से बात की थी जो पी एस एलिंटेलिमिटेड में नौ साल से अपने कार कार्या को कर रहे थे लेकिन कंपनी के बंद होने के बाद वो घर पर ही बैटे है अपने दुकान चला रहे हैं तो दोस्तों हमने उन से ये पूचा था कि आपके पास आपकी यूनिट में जो डाई हजार पांच हजार के बांड्स वगेरा ऑनलाइन प्रोसीजर से भरे गए हैं उन से आपके किसी के पैसे आए कस्टूमर थे जो उनके अपने बनाई हुई कस्टूमर थे उनका भी पैसा एक बे000 महाय ना 5,000 वाली ना मसाथ ना 8 ना 10 और उनने ने हम से का की सेवी भाग और आरम लोडा के बारे में भी उन्होंने खुलासा किया उन्होंने का यह आनलाइन प्रोसीजर से निवेशकों जिनके पास पैसा नहीं आरा है जैसे हम लोगों के पास पैसा नहीं आया अब हम बात करें तो किस से करें ओफिस बंद हैं और ऑफिसों से हमारी समस्या का समधान हो जाता था लेकिन अब आउन-लाइन प्रोसिजर चाल हुए आपने बाॉंड समिट कर दिया चाहे वो सही किया तब भी पैसा नहीं आ रहा और गलत जो किया उनका तो आने ही नहीं है। गमराई की जा रही है सेवी बाग और आराम लोडा की तरफ से क्योंकि यहां पर केवल 12,000,000 निवेशकों की पैसा देना का इक नोटिफिकेशन सेवी बाग की तरफ साई थी। उस नोटिफिकेशन में 5,000,000, 6,000,000, 7,000,000 और 10,000 तक के निवेशकों का पैसा देना दिखाया गया है तो उन्होंने कहा कि यह पैसा हम तक इसलिए नहीं आए क्योंकि इसकी संक्या पांच करोट बिचासी लाक है और इतने कम लोगों को पैसा दिया गिया तो इसी साफ से किसी राज्जिय में इका दुका पहुंच गए होंगे लेकिन हमारे पास कोई किसी तरह का एक फू का हुआ है तो हम अपनी शिकायत करें तो कहा करें किस से हम गुहार लगाए ओफिस बंद है और ओफिस के साथ साथ जो पी एस एल इंडिया लिमिट्रेट का मेजर्मेंट है उनका भी इस वक जेल में बंद है कुछ पता नहीं चला कि आगे क्या होगा तो इन सब परिसानिय कि उन्होंने दर्सा आते हुए हमें यही बताया कि अगर हमारा पैसा नहीं आया तो हम शिकायत करें तो कहा करें से भी बाग पर बात करते हैं उनके पास केवल एक ही सुचना होती है कि 5000 वालों का सुरू कर दिया 10,000 वालों का और अगर हम पूछते है कि हमारा पैसा नहीं आप अपना केस स्टेटस चेक के केस स्टेटस चेक करते हैं तो वो वैरिफाई आता है बिल्कुल सही होता है उसमें कोई कमी नहीं होती तो उसके बावजूद भी पैसा नहीं आ पा रहा तो कुछ इस तरीके की जो हमारी समस्याए थी निवेशकों की वो हमने पीएसेल इंड चोड़ी टीम है हमारे छेतर में तो उन्होंने मिसपश्ट तोड़ से कह दिया कि यह पैसा सरकार हड़पना चाहती है इस पैसे का मिलना बहुत नामुम्किन है और यह जो इस वक दिखा रहे हैं इतने लोगों को पैसा देने का मतलब यह है कि हर राज्ये में 24-25 राज्यो तो मैं अगर इन्होंने 12 लाख निवेशकों को पैसा दिया तो क्यवल 12 लाख निवेशकों को पैसा कितना पहुंचा होगा? एक राज्ये में कितने निवेशकों को चला गया होगा? तो यही सब उन्होंने हमें बात बताई कि यही ब्रम्बरांतिया हमारे भी दिमाँ में चलती रहती है कि आखिर हम लोगों का जीना बहुत मुश्किल हो गया क्यों कि जो अनके अपने खुद के कश्टूमर आँ उन्होंने बनाए थे उनके पैसे जमा पीएसल में कराए था वखुद उनको परेशार हम कर सकाहूं क्योंकि रिस्तेदारों का पैसा लगा हुआ था उनका भी मेरे अपर दवा हुआ रहा तो मैं कुछ टाइम के लिए अंडर ग्राउंड भी रहा क्योंकि काफी मोटा पैसा लगवाया था मैंने कुछ अपनी उन्होंने जो परेसानिया बता है उससे हमें यही पता चलता है कि पी ईस मिनल इमिटेड का पैसा घरांब भरोस है और यह पिशार जो चल रहा है इसमें निमेशकों को पैसा नहीं दिया जा गया रहा है तो बहुत कम संख्या में दिया जा रहा निवेशकों की संख्या इतनी कम दिखा दी गई है देंदारी की 2018 से प्रोसीजर चालू है लेकिन अभी तक कुल 12 लाख निवेशकों को पैसा दिया अब अंदादा लगा सकते कि एक राज्य में कितने निवेशकों को तक ये पैसा पहुचा होगा जबकि एक यूनिट के बंदे के पास यानि कि जो यहां पर यूनिट लगी हो ही है हमारे चेतर में उस यूनिट में कई लाख निवेशक हैं और उनके छोटे अमाउंड भी थे क्योंकि उन्होंने कुछ ने खाते किए थे तो जब कमपनी बंद हो गई तो यह दो किस्त पहुंची थी आफस में तो वह बंद होने के बाद उनके इनका महीं रुक गया तो वह भी खाते उन्होंने जमा कर दी तो उनका भी पैसे नहां तो लाख को निवेशक होने के निया कुमारी तक कितने निवेशकों को मिला होगा परती एक राज्जे में दस बीस लोगों को मिल गया होगा आद है के सो पचास लोगों को मिल गया होगा इस से जादा किसी भी राज्जे में पैसा नहीं पहुंच पया जबकि एक ही राज्जे के ना जाने कितने लाक और कर रहा करने का है और भविश्य में ऐसे ही चलता रहा था दोस्तों निवेशकों को पैसा मिलना बहुत मुस्किल है और अब संगटनों ने फिर एक बार अपनी आवास को उठाने के लिए संगठित होना सुरू कर दिया क्योंकि कुरोनाकाल तो चल रहा है लेकिन कुरोनाकाल में अगर निवेशक अपने पैसे को लेकर ऐसे ही बैठे रहे तो फिर सरकार को भी मौका मिल जाएगा वो भी सोचेगी को कि अब सब कुछ ठीक हो गया तो यही सारी परेसानिया इस वक्त हमारे सामने बनी हुई है और निवेशकों की जो हमारे पास कैमेंट आते हैं उसमें य निवेशक यही कहता है कि मेरे भी नहीं मिले तो दोस्तों ऐसा कब तक भारत वर्स में चलेगा बस यही परेसानिया मारे सामने है तो दोस्तों यह आदिया दूरी वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सबस्क्राइब और लाइक करना ना बूने साथ के साथ हमारी बैल रिलेटर्ट नियूस पहुंचे सबसे पहले आपके पास धन्यावाद जाहिंज आवारत वंद्री